हेलो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है CD R versus cd rw। तो आज का क्वेश्चन भी है difference between CD R and cd rw, CD R cd rw। पहला point, it stands for compact disc recordable, यानी CD R का फुल फॉर्म है Compact disc recordable और it stands for compact disc re writable और cd rw का फुल फॉर्म है Compact disc re writable. उसके बाद दूसरा point, it is made of reflective metal disc with layer of die on top, यानी ये रिफ्लेक्टिव मेटल डिस्क से बना हुआ है और उसकी टॉप पर एक डाई की लेयर होती है। और it is also made of reflective metal disc but it has special metal on top, यानी ये भी एक रिफ्लेक्टिव मेटल डिस्क से बना होता है लेकिन उसके टॉप पर एक स्पेशल मेटल की यूज होता है। उसके बाद अगला point, data can be stored only once, यानी CD R केवल एक बार ही डाटा को स्टोर कर सकता है और data can be stored multiple times और cd rw data को मल्टीपल टाइम्स डाटा स्टोर कर सकता है। उसके बाद अगला point, data can not be erased, यानी CD R से डाटा को इरेज किया नहीं जा सकता और डाटा can be erased और cd rw से डाटा को इरेज किया जा सकता है। उसके बाद अगला पॉइंट, it is inexpensive, यानी CD R सस्ते होते हैं और it is expensive, यानी cd rw महंगा होते हैं। उसके बाद अगला point, it is more compatible, यानी CD R ज़्यादा कॉम्पेटेबल होता है और it is less compatible और cd rw कम कॉम्पेटेबल होता है। उसके बाद अगला point, it is effective for long term backups, यानी CD R long term backups के लिए ज़्यादा इफेक्टिव होता है और it is best for data transferring और cd rw data transferring के लिए अच्छे होता है। उसके बाद अगला point, data can not be written over in CD R, यानी CD R पर डाटा को ओवर लिखा नहीं जा सकता और data can be changed after writing in it और cd rw पर डाटा को लिखने के बाद उसे फिर चेंज भी किया जा सकता है। तो ये था कुछ Difference between CD R और cd rw। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like, share और चैनल को subscribe करना।